नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज छोटा सा एक टॉपिक है, उतना बड़ा टॉपिक कुछ नहीं है। नॉर्मली Preamp के ऊपर आज हम लोग बातचीत करेंगे। तो Preamp लगता है कि नहीं लगता है, इसका ऊपर थोड़ा सा क्वेश्चन किया है। तो Preamp लगता है मगर ज़्यादा नहीं लगता है। अगर ज़्यादा Preamp हो जाएगा तो क्या होगा, जो जो नेचुरल वोकल है वो वोकल थोड़ा सा डिस्टॉर्टेड हो जाएगा। तो इसीलिए Preamp हम लोग कौन सा कौन सा जगह से कर सकते हैं, ये भी ये भी थोड़ा सा हम पेंट में समझाते हैं। जैसे कि अगर हम लोगों का पास एक sound कार्ड है, ठीक है, sound कार्ड का जो फ्रंट वाला जो दो चैनल होता है, इसमें Preamp एक नॉब रहता है, इसको Preamp नॉब बोलता है। ए बी Preamp, ए बी Preamp, ये चैनल नंबर दो और चैनल नंबर एक, और बोथ चैनल में फैंटम पावर सपोर्ट करता है, ठीक है, फैंटम पावर सपोर्ट करता है। तो ये हो गया। और पीछे का नॉर्मली कोई Preamp रहता नहीं। और Preamp किसके लिए लगता है, तो इंस्ट्रूमेंट के लिए Preamp नॉर्मली जो कीबोर्ड प्लेयर है, कीबोर्ड बजाने का जो बजाने के लिए जो स्टूडियो में आते हैं, तो उसके लिए Preamp लगता नहीं है। नॉर्मली उसका अलग से कीबोर्ड में अलग एक वॉल्यूम कंट्रोलर होता है, जिसको बढ़ा के और कम करके वो उसका वो sound दे सकता है, ठीक है। Preamp लगता है किसके लिए, जैसे कि सिंगर के लिए लगता है, फ्लूट जो बजाते हैं उसके लिए लगता है, वायलिन जो बजाते हैं उसके लिए लगता है, गिटार जो बजाते हैं, एकॉस्टिक गिटार जो बजाते हैं उसके लिए लगता है। मतलब जिसका अपना कोई वॉल्यूम नहीं होता है उसको लगता है। अभी गिटार का बारे में हम बोल रहे हैं, बेसिकली गिटार में एक पिकअप रहता है, पिकअप लगाने से, मगर पिकअप लगाने से क्या होता है, उसका आ, मतलब टोनल क्वालिटी बहुत शार्प हो जाता है recording करने में। तो बहुत सारा लोग क्या है, स्टूडियो में माइक्रोफोन लगा के गिटार को टेक करते हैं, क्योंकि उसका थोड़ा बेस भी आता है ठीक से, और प्रिय और उसका जो नॉर्मली जो उसका अंदर जो आ, लगा हुआ है, जो गैजेट लगा हुआ, गैजेट नहीं है मतलब इलेक्ट्रिक कनेक्शन जो लगा हुआ है उससे वो लेता नहीं है, उसमें शार्प हो जाता है। पिकअप जो है पिकअप से शार्प हो जाता है। तो अभी ये इसका एक आ, आ, मतलब ये जो हम लोग हम लोग Preamp के बारे में बोल रहे हैं, Preamp लेने का भी एक मैक्सिमम कैपेसिटी है। मैक्सिमम कैपेसिटी अगर हम लोगों को आ, बहुत सारा बहुत ज़्यादा हम लोग तो वॉल्यूम नहीं बढ़ा सकते, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, तो हम हमारा हिसाब से माइनस सिक्स डी बी तक हम लोग जा सकते हैं। जैसे कि हम लोगों को इनपुट वॉल्यूम इनपुट वॉल्यूम ठीक है। Input volume minus six D के ऊपर जा नहीं सकते। तो अगर जाएगा तो क्या होगा, फट जाएगा, डिस्टॉर्टेड हो जाएगा। तो इसके लिए आ, हम एक audio ट्रैक लेते हैं, इसका स्टीरियो आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन मोनो लेते हैं। तो देखिए हम हेलो कर रहे हैं, तो हेलो जब करेंगे तो इसको रख के करेंगे हेलो हेलो चेक। अभी इसका हम लोगों को फेडर को देखना है, जैसे कि फेडर कितना दे रहा है, तो माइनस सिक्स तक हम लोगों को जाना चाहिए। ये माइनस सिक्स मतलब माइनस सिक्स जाना चाहिए, ये बात नहीं है सब हर टाइम माइनस सिक्स रहेगा, मतलब इसका maximum peak amplitude minus six में जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। अगर ज़्यादा जाएगा तो इसमें डिस्टॉर्टेड हो जाएगा, फट जाएगा sound. तो बहुत सारा इंस्ट्रूमेंट में दिखा गया है, जैसे कि गिटार बजा रहा है मगर सिग्नल इस टाइप का आ रहा है, इस टाइप का सिग्नल आ रहा है, ठीक है, इससे ऊपर नहीं उठ रहा है। तो हम लोग मतलब जीरो डीबी में इसके ऊपर नहीं उठ रहा है, तो तब हम लोग Preamp को यूज़ करते हैं, ठीक है। समझ गया क्या हम बोलना चाहते हैं। तो तब हम लोग कैसे यूज़ कर सकते हैं ना, sound कार्ड का जो हम लोगों को वॉल्यूम कंट्रोलर है, जो वॉल्यूम कंट्रोलर से हम लोग गिटार को दिया है, जैसे कि एक नंबर से गिटार दिया है, ये माइक्रोफोन में दिया है, तो ये गिटार बजा रहा है, गिटार बजा रहा है, तो गिटार जब बजा रहा है वो माइक्रोफोन का डिस्टेंस का हिसाब से उसका माइनस ट्वेल्व आ रहा है, नहीं तो माइनस एट्टीन आ रहा है। तो हम लोग इधर से वॉल्यूम को अगर ये फिफ्टी परसेंट में रहेगा, ये फिफ्टी परसेंट में रहेगा, इसको हम लोग एट्टी परसेंट कर देंगे, ठीक है। अभी उसका बाद उसका बाद भी वो सिक्स तक नहीं पहुंच रहा है, तो आ, हम लोगों को मतलब इतना ज़्यादा करना नहीं है। जैसे कि आ, हम लोग चला गया मिक्सचर में, मिक्सचर में जाके इसका जो इंसर्ट है, इंसर्ट नहीं है, राउटिंग में है, इस सॉरी ये जो इंसर्ट इसका इधर से ऑन करना पड़ेगा, लोकेटर शो ऑल करते हैं, और इस इधर इधर भी हम लोग थोड़ा सा शो ऑल कर देते हैं, तभी हम लोगों को दिख पाएगा ठीक से जो शो ऑल चैनल। ये हो गया हम लोगों का इनपुट चैनल, और इसमें राउटिंग ऑप्शन को बंद कर देते हैं। अभी इधर से रैक को ऑल रैक कर देते हैं, उसके बाद प्री के प्री में जाएंगे, प्री में जाके हम लोग इधर से गेन बढ़ा सकते हैं। तो गेन भी हम लोग कितना बढ़ा सकते हैं, उतना ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते जो जिसमें डिस्टॉर्टेड हो जाएगा, तो हम लोग थोड़ा थोड़ा करके बढ़ा सकते हैं। जैसे कि इसका जो गेन है अभी जीरो में है, थोड़ा सा बढ़ा रहा है, देखिए बढ़ जा रहा है, तो अभी छः क्रॉस करके चला गया है, रेड सिग्नल इंडिकेट कर रहा है। तो इसका भी एक लिमिटेशन है, तो लिमिटेशन कितना है, तो हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं मैक्सिमम टेन डीबी तक, उससे ज़्यादा नहीं है, क्योंकि उससे ज़्यादा हम लोग यूज़ करेंगे तो sound का जो नेचुरल क्वालिटी वो, वो ख़राब हो जाएगा, ठीक से नहीं बन पाएगा। इसीलिए Preamp को बहुत ही सही तरीके से यूज़ करना चाहिए। अभी क्वेश्चन आ रहा है क्या Preamp क्या ओनली हम लोग sound कार्ड से ले सकते हैं? नहीं, हम लोगों को और भी इंस्ट्रूमेंट होता है और भी हार्डवेयर डिवाइस होता है जिसमें हम लोग Preamp ले सकते हैं। हाँ होता है, एक मिक्सर होता है, मिक्सर में हम लोग Preamp यूज़ कर सकते हैं। तो मिक्सर में भी सेम बटन है, जो बटन को यूज़ करके हम लोग Preamp को बढ़ा सकते हैं, मगर उसका क्वालिटी और उसका मैक्सिमम कैपेसिटी उतना ही होना चाहिए जितना इनपुट में मैक्सिमम पीक वॉल्यूम माइनस सिक्स का नीचे रहेगा, माइनस सिक्स के ऊपर नहीं रहेगा। माइनस सिक्स का अगर नीचे रहेगा तो बहुत अच्छा काम होगा, माइनस सिक्स के ऊपर अगर चला जाएगा और डिस्टॉर्टेड हो जाएगा, आपको तो क्लिप नहीं दिखा दिखाएगा, मगर उसमें कोई भी अगर लगाओगे, जैसे कि कोई भी इफेक्ट्स अगर लगाओगे वो दिक्कत हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगा। तो इसके लिए आप लोग अच्छा क्वालिटी का sound कार्ड यूज़ कर सकते हो, नहीं तो जिसका पास अच्छा क्वालिटी का sound कार्ड उतना अच्छा नहीं है तो वो लोग मिक्सर यूज़ कर सकते हो। जैसे कि sound कार्ड से मिक्सर कनेक्शन होगा, वो उसका कनेक्शन भी हम एक डिटेल में दिखाएंगे। sound कार्ड से मिक्सर कैसे करना, एक एक ट्यूटोरियल दिया है ऑलरेडी। जैसे कि ये sound कार्ड हो गया, sound कार्ड का जो इनपुट है वो इधर इधर चला जाएगा, मिक्सर में चला जाएगा, ऑक्सिलरी में चला जाएगा, ये भी चला जाएगा, और sound कार्ड इसमें ये जो आउटपुट है ये भी आउटपुट में चला जाएगा और इधर से स्पीकर में जाएगा। तो ऐसा करके भी अब जैसे तब हम लोगों को इधर हम लोगों की इनपुट देना नहीं पड़ेगा, इधर हम लोगों को इनपुट देना पड़ेगा, मतलब ऐसा थ्रू जा रहा है होके nuendo नहीं तो cubase में घुस रहा है, ऐसा हो रहा है। तो ये था आज का ट्यूटोरियल। तो लगता है, हमको लगता है इसमें आप लोग ठीक से समझ जाओगे। और जो हमारा चैनल में नया है थोड़ा हम चैनल को सब्सक्राइब करिए, जैसे कि एकदम तुरंत वीडियो आपको मिल जाएगा जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.